अलो गैस आज मैं अन्बॉक्सिंग करूंगा असुज जैनफोन 3S Max ZC521TL जो मैंने फ्लिप कार्ड से मंगाया था तीन दिन पहले यह तीन दिन पहले मैंने ओर्डर किया था और यह में पास आज ही आ गया मैंने प्रिपेट मंगाया था जो मुझे 500 रुपीज लेस में पढ बात से जो शायद कोई रिव्यूर नहीं करता है क्योंकि उनके पास फ्री में आते हैं बाकी सारे फॉन मैंने सिर्फ वैसा का वैसा ही फैसा का वैसा ही फॉन अपने लिए मंगाया है ताकि मैं आप सब को नौर्मली बता सकूं वैसा प्लिपकार्ट ने नौर्मल बॉक्स करने वेजा है यह उनके अजने कर फर्मोशन्स बाकी गैजट्स के और यह फो हर पॉक्स में आते हैं वैसे कि वैसे इनकी बॉक्सिंग है सेम जो आज से तीन साल पहले थी दो साल पहले थी वैसी की वैसी है बबल रैप में शॉट चोटे बॉक्स में उन्होंने बेजा है जैनफून 3S Max जिसकी बैटरी 5000 एमेच की है जिसके वज़े से पॉपुलर है बाकि इसमें आप देख सकते हैं कितने सारे फीचर्स हैं लैन एच्टी डिस्प्ले जो नॉर्मली इस बुजट के फोन में आ रहे हैं 15,000 में उसमें आ रहे हैं बाकि भी आप देख सकते हैं फिंगर्प्रिंट सेंसर दिया है इसने 5000 एमेच की बैटरी दी है 5.2 IPS दिस्प्ले दिया है जो शायद हो सकता था 5.5 आ चुका है साल पर पहले यह नया वाला है 13 मेगापिक्सल इसमें कैमरा है तो अब हम मैं इसको शुरू से खोलूँगा एस मैंने इसको परचेस किया है तो फोन शुरुआत से मेरे को ही खोल के मैं इसको यूज करूँगा बात में इसका यूज रिवियू दूँगा जो की है कि मैं इसके मारे में बताऊंगा कि थोड़े दिनों बात ही कैसा चला बाकी रिवियूर्ज सिर्फ यह बताते हैं कि यह शुरू में कैसा था कैसा रहा कैसा नहीं रहा जन्वरी जन्वरी में यह हुआ था शुठान सेवंटीन में डिलीज फर्वरी में अवेलिबल हुआ था इसमें थ्री जीबी टैम है जो सच में काफी फास्ट है मैंने इसी से यह अब रिकॉर्ड कर रहा हूं में पास दूसरा जैनफोन 3S Max भी है मैं उसी से ही रिकॉर्ड कर रहा हूं यह वीडियो वीडियो कॉलिटी भी काफी अच्छी है लाइट की वज़े से थोड़ा इसका कॉन्ट्रास बढ़ रहा है फोन जादा बहारी नहीं है और 13 मेगापिक्सल की इसकी बैटरी है अब फोन के बारे में हम बात करेंगे काफी यह कुछ सैमसंग ओन एंजी 5G7 जैसा दिखता है गोल्ड कलर में मैंने सेलेक्ट किया है पीछे से आप देख सकते हैं काफी यह रेडमी नोट एंड आइफोन 6 6 प्लस 7 जैसा इसने आजकल हर फोन आइफोन को कापी करें उसका अब स्टाइल भी इन बॉक्स हम चेक करते हैं इसके साथ इसकी बुक और टी Ich candle जो कि इसका कि इसको इसमें आज कल वाकी ह φोन आइपन नहीं देते हैं तो के ईटफोन जबुसाद दिये हैं मीडियम साइज के इसमेंpaper quelques ईयप्लग है एक्स्ट्रा भी दिये इन्होंने स्मॉल और लार्ज आपके यह की साफसे इसमें लग सकते हैं मैं आपको इसको उपन करके दिखाता हूँ कि एक ऐसे होते हैं शॉर्ट है काफी लॉंग नहीं है इसमें माइक भी है जिसमें आप इसको अच्छे तरह से ट्रैवल कर सकते हैं काफी अच्छा है इसमें शेव दिया है नॉर्मल पुराने हैटफून आते थे वैसा नहीं है इसको हम साइड में रखेंगे अब इसकी चार्ज्डर के बाताती और चार्जर इसमें आक इसमें एक गलत चीज्डिया है कि यह भी भी फास्ट चार्जिंग के साथ नहीं दिया नॉर्मल यह चारजर है फास्ट चारजिंग 5m 5000 एमेच होने के बाद भी इसमें नॉर्मल यूएस्बी पोर्ट है और इसमें अलगतरीके का यूएस्बी प्लग दिया जो आप देख सकते हैं जो पूरा वाल फिटिं और वापस यह उपर से ही खुलेगा ऐसे पिर बात बार कोड इनके इंबॉक्स यूस्बी केबल जो क्वालिटी ठीक है ज्यादा बड़ी नहीं है और आसूस में बात और इसका चार्जर उल्टा लगता है बाकि सारे फोन से इसकी सिम की पिन जिस पर आसूस आप देख सकते हैं बहुत अच्छी तरह से जो आसूस पहली बार दे रहा है कि हम रख करेंगे सेट की बात हमारे सुरी अगर आपको आसूस लगता हो कुछ लोग आसूस बोलते हैं कुछ लोग इसूस अब हम सेट पर द्यान देते हैं गोल्डन फिनिश है मैट आसुस एंक्रेव्ड है बहुत अच्छी तरह से मेटल बॉड़ी है प्लास्टिक भी बॉड़ी है साइड में बटन है वॉल्यम बटन एंड पावर बटन ऊपर सा आइफोन जैसा शेप है काव्ड 3.5 mm जैक है काफी कुछ आइफोन से मैच करता है फिंगर प्रिंट बटन है नीचे स्पीकर्स एन उल्टी यूएज भी आप ध्यान से देखेंगे तो पीचे से काफी स्मार्ट फोन जैसा दिखता है स्मार्टली इसको डिजाइन किया गया है कैमरा इसका 13 मेगा पिक्सल है और फोकस विट ड्यूल फ्लैश अब हम इसको अन करेंगे कि इसका बूट टाइम देखते हैं कि कितनी देर में अन होता है क्योंकि फून की कि देख सकते हैं अब आप इसको सिम में आपको देखा देता हूं जो लोग शैदा भी नया पर्चेस करें जिनको ना पता हो आज कल हाईब्रेट सिम चल रही है जो साइड में से ट्रेव बाराती है उल्टी जिसमें यह तो आप दूस्तिम लगा सकते हैं या फिर एक सिम औ उने ना अर शिम लग सकती हैं और इसमें अ और इसमें 28 जिवी तक सपोर्ट करता है मैमुराइगम क्या अपनेज में पढ़िए टू टीवी तकוח welcome सपोर्ट करता है पर वह नहीं है ऐसी बात 128 जिवी तक सपोर्ट करता है प्रक्रत हैं और इसको काटके WILL और और यह देख सकते हैं बूट होने में काफी टाइम ले रहा है जब तक मैं आपको इसकी स्पेसिफिकेशन बता देता हूं अचाहां यह सिम उल्टी लगती है इसमें तो आपको फून को भी उल्टा करके वापस उसी वे में डालना हुए और यह किसी भी पिन से कुल सकता ह पिन से भी अगर आपका इसके साथ आयवा पिन खो जाये तो 5.2 इंच की इसकी स्क्रीन है IPS डिस्प्लेय है 720P का 720 by 1280 चाहते तो यह अच्छा और दे सकते थे पर यह बैटरी के लिए फोन बना है तो इसमें ज्यादा पावर नहीं दे सकते हैं और शुरुआत से मैं बता द है वो नहीं बताएंगे तो इसमें आपको लेंगविज सेलेक्ट करने होती है जो प्री लोड़िड ही प्री सेलेक्टेड आती हैं इंग्लिश युनाइट्ट स्टेट्स आप कोई भी सेलेक्ट कर सकते हैं इसमें इंगिलिश है हिंदी भी है इमोजी है इमोटी कॉन्स है आप सब कुछ एक एक सेलेक्ट कर सकते हैं और कीवोड बाद में चेंज भी हो सबता है फिर आप नेक्स्ट कीजिए और इसमें आपको इंटरनेट के बारे में पूछेगा यह वीडियो उनके लिए भी है जो शायद फोन जब पहली बार इंस्टॉल करते हैं नहीं समझ में आता है किसी और से कराते हैं कुछ नहीं आपको सिर्फ नेक्स्ट क्लिक करना नॉर्मल सी पूछी नहीं है वो पूछता है हमको बतानी पड़ती है और दोस्तों आप कैसे भी सिलेक्ट करें कुछ भी करें फोन को कुछ नहीं होगा वो नॉर्मल चीजे पूछता है आप नेक्स्ट कीजिए मैं एक्री कर रहा हूं हर चीज में आप सेट अप बात में भी करेंगे अ बात एक ही है बात में कर सकते हैं कोई दिक्कत की बात नहीं है उसे अपडेट्स चेक कर रहा है ताकि आगे वो अपने आपको बढ़ा सके नेटवर्क से जोड़ सके अपने और प्लेइस्टोर से बाकी जो एपस हैं वो भी चेक करता है कि कौन सी आनी चाहिए कौन सी नहीं क्योंकि आसिस भी बाकी दूसरी एपस को स्पांसर करती हैं अंदर आने के लिए मैं अभी अकाउंट एड का यह पूछ रहा है मैं इसको स जल्दी से बता देता हूं कि इसका डेट एंट टाइम अपने आप बता रहा है अपने आप से लेकरता है वरना आप कोलकाता फाइफ प्लस थार्टी वाला स्लेक कर सकते हैं फिर यह फूच रहा है कि आपको कुछ पिन लगाना है या फिंगर्प्रिंट अभी नहीं बाद म इसका कुछ का सेट अप आप देख सकते हैं कुछ की इसके एप से जो इनको स्पांसर करती है जो इसके प्रिलोड़ें होना चाहती है और पहले सीट टिक्ट है दो तीन एप मिंत्रा अलीबाबा यूसी ब्राजर मैं इसको जब करता हूं तो यह है अब प्रिंस्टॉल हो ज फिन बटन है जो काफी स्मूद है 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 इसमें लींग टटच है डिके इसकी ठीक है 13 मेगा पिक्सल बोला है पर है काफी अच्छे फून में भी आते हैं सायुमिय डेटमी लेनू में भी काफी अच्छे 13 मेग पिक्सल में आफीची फोटा आ जाती है इसमें ठीक है पर as compared to camera phone अगर आपको चाहिए तो नहीं पर for battery life it is a very good phone brightness इसकी देखिया आप बहुत तेज है मैंने auto focus auto brightness भी कर दिया है तो और जल्दी से मैं आपको इसका quick बता देता हूं मैं सिफ इसके unboxing करना चाहता था कि मैं आपको बता सको flip card से जब जो लोग डरते है फोन मंगाने से उसे उनको पैसा चला जाएगा नहीं कहीं नहीं कहीं नहीं जाता है अगर आप customer care आप उस पर call कर सकते हैं नहीं में वह आपको आपकी जो है problem solve करेंगे कुछ डरने की बात नहीं है cash on delivery मंगा सकते हैं अगर आप रिपेड करते हैं को भी आजाता है बाकी मैं आपको इसके बार में normal change बता देता हूं इसके dimensions 8.9 mm thickness है जो काफी कम है और 5000 mh होने के बाद भी यह phone उतना heavy नहीं है actually इस phone को heavy होना चाहिए एच सब लोग सोच रहे होंगे कि 5000 mh is a very heavy phone but it is not 175 gram इसका weight है हाँ ठीक सुना आपने 175 gram 5000 mh battery का battery वाले फोलगा dual sim है इसमें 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 में आपको बताया है दो सिम लगती है या फिर एक में मुरी कार्ट एन से IPS LCD कैपिट से कैपिशिटिव टेच स्क्रीन है इसमें 16 मिन कलर्स बोलता है 5.2 इन स्क्रीन है और 720 पिक्सल्स या आपको देता है इसमें अपरेटिंग सिस्टेम के अगर बात करें तो यह आपको मैं आपको बता सकता हूं इसमें नोगत आंड्रोइट आपको प्रोवाइड कर रहा है जो लेटेस्ट वर्जन है चिपसेट की अगर आप सोचें कि मीडिया टेक एंटी सिक्सेंट फाइफ जीडियो जो काफी फास्ट प्रोसेसर है वह इसमें प्रोवाइड करवा है सीप्यों में ऑक्ता को 1.5 गीगाहेट्स का प्रोसेर है जो ज्यादा फास्ट नहीं है और इंटर्नल में 32GB मोडल में आता है काफी साधा है 32GB अगर आप बात करें तो बाकी आप मेमरी कार्ट रखके आप नस्पेस यूटिलाइज कर सकते हैं 3GB नहीं है जो काफी फास्ट है अगर आपको लगता है फोन लैग हो रहा है तो वह आपके जो ब्लोट स्क्रीन पे आ रहे हैं वह उसकी वज़े से है क्योंकि आस्वस का खुद का जैन की यूवाई है जो बोलते हैं उसमें इसकी वज़े से यह आपको लैग होता है थोड़ा सा दिखता है क्योंकि उनकी कुद्की अप्लिकेशन इतनी है कैमरा की बात करें 13 मेंगचल फ्रंटकैमेरा जो मैंने आपको क्कॉलिटी दिखाई इतनी कास नहीं है अगर आप कैमरा की बात करते हैं आप दूसरे फोन में जा सकते हैं फ्रंट फेसिंग इसका 8 मेगचल है वीडियो क्योंटी 1080 में कर सकता है बाकिये सेल के अंदर अंदर आती हैं स्टेंडवय की बात पर-थांज्स इसको के अन्दर आती हैं स्टेंडबाय के बात करें हम अगर तो 8.6 आरड इसको पर-थांज की सिस्क्ष आरज इसको हम स्टेंडबाय में रख सकते है so Isili deployed है Xin का लेनोवो P2 जो कि 5000 वन एमेच बैटरी के साथ आता है बट इट इस मोर कोस्ट्ली वाको 18,000 में पढ़ता है और यह 15,000 में पढ़ता है उसमें सेम वही जीजे थोड़ ऐसी वह 5.5 इंच की स्क्रीन है कि 13 मेगा पिक्सल के हमना जो 2160 पिक्सल में रिकॉर्ड करता है यह 1080 में करता है उसमें फोर जी बीट स्नैप ट्रेगन 625 रहे में हैं इसमें 3GB है इसमें 5 इसमें लेनोव पीस टू में 5100 मह की बैटरी है जैसी जैसे आप चीज बढ़ती जाति आपको लग रहा है वैसे उसकी प्राइस है वो काफी है यह 177 ग्राम है यह 175 ग्राम कर आप उसको हाथ में लेंगे आपको हवी लगे यह नहीं लगेगा यह नहीं लगे का यह नॉर्मल है आसुस की सर्विसेज में काफी यूज कर चुगा हूं यह ले टेस्ट अपडेट पहुचल दी प्रोवाइड करते हैं लेनोगो में मार्शमेलो वह अभी भी प्रोवाइड कर रहे हैं और मैं लेनोगो आसुस रेडमी तीनों फोन यूज कर रहा हूं मेरे इसाब से आसुस अगर हम कंपनी की बात करें इसके फोन नहीं मिल रहे है रेडमी 3 में यूज करता हूं उसमें हीटिंग इश्व आते हैं उसके मेडल बॉड़ी होने की जिसे वो मेरे हाथ से स्लिप हो एक बार उसमें बैंड आ गया लेनोगो नया जबता में पास के 5 है के 4 है दोनों में यूज कर रहा हूं काफी लैग होते हैं वो उसकी सर्व सब्सक्राइब कर सकता है उसकी बैटरी चेंज कराना यह स्क्रीन चेंज कराना चार्ज और यह इजी अवेलेबल है असुस के सरे सेंटर आल ओबर इंडिया है लेनोगो भी काफी अच्छा है अगर आप सिर्फ और सिर्फ इसके बैटरी पर जाते हैं तो इस वेरी गुट फोन और अगर आप चाहते हैं कि मेरे पास पावर पैक्ट फोन हो जो आल राउंडर हो तो यूशुड नॉट गो विद इस फोन बिकोज अगर आप बड़ी सिटी में ट्रेवल करते हैं दूर जाते हैं इस वेरी गुट फोन फोन फोर यू बिकोज आपको पावर बैंक की जरुद नहीं आप कहीं भी जाएंगे दू तीन दिन आपके साथ रहेगा नॉर्मल यूशेज में अगर आप इसको रेगुलर ल नहीं चाहिए तो यू पिक दिस फोन और अगर आपको और भी स्टालिश फोन चाहिए यू किन गूफ और में लोट फोर काफी अच्छा फोन है उसका यूई भी बिलकुल अलग है या फिर आप लेनों में दूसरे फोन चेक आउट कर सकते हैं तैंक यू मेरे ये वीडियो देखने के लिए और मेरे चैनल सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए मैं सिर्फ आपके लिए एक वीडियो बनाया है ताकि आप ये वीडियो देखके ये देख सके कि जो बाकी रिव्यूर है बड़े रिव्यूर उनको पैसा दिया जाता है हर एक फोन पे अच्छा और बुरा बोलने के लिए फ्री में फोन दिये जाते हैं रिव्यू करने के लिए बट मैं एक कस्टुमर इसको यूज कर रहा हूं और नौर्मल सा आपके लिए एक वीडियो बना रहा है ताकि आप समझ सके के एक एस रिव्यूर नहीं एस अकस्टुमर में इस फोन को कैसा दे एक का कर दो सक्क्का। झाल झाल झाल